विराट पुजारा और रहाने पर टेस्ट सिरीज में होगी बल्लेबाजी की जिम्मेदारी दिकोड भी है शानदार विराट कोली की कप्तानी वाली दुनिया की नंबर एक टेस्ट टीम यानी टीम इंडिया को अब न्यूजिलेंड की खिलाब दो मेचों की टेस्ट स्रीज में हिस्ता लेना है विश्व टेस्ट चेंपियंशिप में अंके मामले में भी पहले स्थान पर चल रही टीम इंडिया के लिए ये सिरिज काप ही हो में परली बात तो यही कि टीम इंडिया ने वंडे सिरीज भी कीवी टीम के खिलाब गवा दिया था और उसे टेस्ट सिरीज में जीत हासिल कर उसका बदला लेना है साथी वर्ल्ड टेस्ट चेंपियंशिप में अपना दबदबा बनाये रखने के लिए भी भारत के लिए ये सिरीज जितना जरूरी है विराड के कप्तानी में टीम इंडिया के लिए न्यूजिलेंड के खिलाब टेस्ट सिरीज में जीत हासिल करना आसान तो नहीं होने वाला है लेकिन ये ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है टीम इंडिया में ना तो अच्छे बल्लेबाजों की कमी है और ना ही गेंद बाजों की लेकिन कुछ बल्लेबाज ऐसे है जो पहली बार न्यूजिलेंड के खिलाब उसकी धर्ती पर टेस्ट मेंच खेलेंगे ऐसे में अनुभाव की कमी उनके आरे आ सकती है ऐसे में टीम के तीन बल्लेबाज यानि खुद कप्तान विराट कोली चेतेशवर पुजारा और टेस्ट टीम के उपकप्तान अजिक के राने पर ज़्यादा जिम्मेदारी होगी टीम इंडिया के मोजुदा बल्लेबाजों में इन तीनों के पास ही कीवी टीम के खिलाब सबसे ज़्यादा टेस्ट मेज खेलने का अनुभाव है साथ ही इनका रिकोर्ट भी न्यूजिलेन के खिलाब शांदार है इन तीनों बल्लेबाजों ने अब तक कीवी टीम के खिलाब जितने भी टेस्ट मेच खेले हैं उसमें 50 से ज़्यादा के ओसत से रन बनाए हैं विराट कोली की बात करें तो उन्होंने कीवी टीम के खिलाब साथ टेस्ट मेचों की 13 पारियों में 66.81 की ओसत से कुल 735 रन बनाए हैं जिसमें 3 शतक और इतने ही अर्ध शतक भी शामिले मोजुदा भारतिय टीम में विराट टेस्ट में न्यूजिलेंड के खिलाब सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजे पुजारा ने इस टीम के खिलाब अब तक खेले साथ मेचों की 13 पारियों में 54.8 की ओसत से कुल 695 रन बनाए हैं उन्होंने टेस्ट में कीवी टीम के विरुद्ध 2 शतक और 3 अर्ध शतक लगाए हैं भारतिय टेस्ट टीम के उपकतान अजिक के राणे ने न्यूजिलेंड के खिलाब 5 टेस्ट मेचों की 9 पारियों में 63.62 की ओसत से कुल 590 रन बनाए हैं और 2 शतक और 1 अर्ध शतक लगाए हैं अब तक इन 3 बल्ले बाजों का जो ओसत इस टीम के खिलाप है वो अपने आप में कमाल का है यानि भारत को टेस्ट शिरी चितना है तो इन 3 बल्ले बाजों को ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी होगी और टीम की जीत में बड़ी भूमी का निभाने के लिए पूरी कोशिश करनी होगी फ्रेंट्स आपका विराज, पुजारा और रहाने के बारे में क्या कहना है अपना सुचाओ कमेंट का ज़रूर बताए चैनल को सब्सक्राइब कर मिलते हैं अगली विडियो में तब तक के लिए नमस्कार लेटिस अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए और दबाईए इस बेल आइकन को